सेवनटीन ग्रुप को स्टार्ट करते हैं आज। सेवनटीन ग्रुप में क्या है देखो, सबसे पहले इस ग्रुप के मेंबर कौन है? तो सेवनटीन ग्रुप है जो, इसके ग्रुप के मेंबर हैं सेवनटीन्थ में आ, फिर कल बाहर आई आंटी, यानी fluorine, chlorine, bromine, iodine and astatine. ठीक है, तो सबसे पहली चीज है कि कौन से ग्रुप के मेंबर हैं इसके पास। तो ये है आपका fluorine, chlorine, bromine, iodine and astatine. Second है इसमें कि इस ग्रुप को क्या बोलते हैं, ये फर्स्ट पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट होगा, इसे कहते हैं हम हेलोजन। सेवनटीन ग्रुप को कहते हैं हम हेलोजन। तो इसमें हेलो का मतलब क्या हुआ? हेलो मीन्स होता है सी, सॉल्ट, और जन का मतलब होता है प्रोड्यूसर, जैसे हाइड्रोजन, हेलोजन। हाइड्रो का मतलब वाटर, वाटर प्रोड्यूसर तो हाइड्रोजन। तो ऐसे ही जन का मतलब हो गया जीन्स मतलब प्रोड्यूसिंग, प्रोड्यूसर। तो सॉल्ट जिससे बनता है वो हो गया आपका हेलोजन। जैसे NaCl salt है, NaBr है सॉल्ट है, या NaI salt है। तो जो भी सॉल्ट बनेगा वो किससे बनता है? इस ग्रुप के मेंबर से बनता है, इसीलिए हम इसे कहते हैं सॉल्ट प्रोड्यूसर। ठीक है, तो इन जनरल इसका नाम होता है हेलोजन। ठीक है, इसमें से जो लास्ट वाला एलिमेंट होता है एस्टेटाइन, ये रेडियो एक्टिव होता है, ये होता है रेडियो एक्टिव। तो ये कुछ ही अमाउंट में मिलता है। रेडियो एक्टिव सब सबको पता है ना, radio active means which disintegrate simultaneously, ये अपने आप ही क्या होगा, डिसइंटीग्रेट हो जाएगा। ठीक है, और डिसइंटीग्रेट होने के बाद क्या करेगा, तीन तरीके की रेस निकालता है, अल्फा, बीटा और गामा। इसे कहते हैं रेडियो एक्टिव, और इसकी लाइफ लाइफ बहुत कम होती है। ठीक है, और जनरली हम इसकी स्टडी को हम इसमें कम करते हैं, ये न्यूक्लियर रिएक्शन में ज़्यादा होता है, न्यूक्लियर केमिस्ट्री में ज़्यादा आएगा। तो ये हो गया क्लियर यहाँ तक। पहली चीज़ क्या था, एलिमेंट के नाम। सेकंड चीज़ क्या था, इसको हम क्या कहते हैं, ग्रीक वर्ड है ये हेलोजन।
और तीसरा इसमें आता है थर्ड पॉइंट is जो एस्टेटाइन था, वो रेडियो एक्टिव था। ठीक है? और इसमें एक और आता है फ्लोरीन। फ्लोरीन की रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा होती है, ये मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट होता है। तो fluorine is most reactive element. ठीक है, इसे सुपर हेलोजन भी कहते हैं। Fluorine is called super halogen. ठीक है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है। और जब रिएक्टिव होते हैं, इसकी वजह से क्या होता है कि जो हेलोजन होते हैं वो फ्री स्टेट में नहीं मिलते। फ्री स्टेट या नेटिव स्टेट कहते हैं, तो फ्री या नेटिव स्टेट में नहीं मिलते, ये कंबाइंड स्टेट में मिलते हैं। किसी के साथ कंबाइंड हो जाएँगे तो कंबाइंड स्टेट में मिलते हैं, लेकिन फ्री स्टेट में ये नहीं मिलते। ठीक है, तो ये इसके बारे में हो गई इंफॉर्मेशन पहली। इसमें कोई डाउट? आगे बढ़ जाऊँ? एक ही जैसी चीजें सबके साथ। ओके, अब नेक्स्ट इसमें आता है कि जो फ्लोरीन होता है वो जनरली किस फॉर्म में होता है। देखो अर्थ में होता है ये 0.07% होता है अर्थ क्रस्ट का। और ये किस किस के साथ होता है, जैसे फ्लोरेस्पार हो गया, सी ए एफ टू, क्रायोलाइट हो गया, N A three E L F six, ठीक है, फ्लोरो एस्पेटाइट हो गया, C A F two three C A three P O four का होल ट्वाइस। तो इस फॉर्म में आपको फ्लोरीन मिलेगा। मैंने कहा था अभी फ्री स्टेट में नहीं मिलता, यानी अगर आप फ्लोरीन को ढूंढोगे तो नहीं मिलेगा, क्योंकि हाईली रिएक्टिव होगा तो किसी न किसी के साथ कंबाइंड हो जाएगा, तो कंबाइंड फॉर्म में मिलेगा, लेकिन फ्री स्टेट में नहीं मिलेगा ये। तो इसीलिए जो फ्लोरीन है उसके कुछ नाम आपको दे दिए। फ्लोरेस्पार हमने पहले भी यूज किया था। इसके अलावा स्मॉल अमाउंट में ये soil, river water, plant, bones या टीथ ऑफ एनिमल्स में भी मिलता है। सेकंड आता है क्लोरीन। क्लोरीन क्या मोस्ट एबंडेंट है, जितने भी हेलोजन होते हैं उसमें सबसे ज्यादा क्लोरीन फॉर्म्ड होता है। और अर्थ क्रस्ट का ये कितना बनाता है, 0.14%। ये इसका था 0.07%, इसका है 0.14%। अर्थ क्रस्ट का 0.14% होता है, ठीक है। और इसका मेन सोर्स कहाँ पे है, सी वाटर है, जहाँ से ये इतना मिलता है 2.8% बाय मास। सी वेल्स है, सी बेड्स है। और इसके जो कंपाउंड है, रॉक सॉल्ट कहते हैं हम इसे, NaCl, और कार्नेलाइट हो गया K C L M G C L two six S two. कई बार इनके फॉर्मूले पूछ लेता हो कि कार्नेलाइट का फॉर्मूला बता दो, ठीक है। तो थोड़ा सा इसे देख लेना क्योंकि ऑप्शन होगा आपके पास तो उसमें आपको ध्यान आ जाएगा। कार्नेलाइट का K C L M G C L two six S two और कैल्शियम क्लोराइड का सी ए सी एल टू। तो ये इसके क्या हो गए, मेन पार्ट्स हो गए क्लोरीन के। अब ऐसे ही आता है ब्रोमीन। ब्रोमीन है कितना परसेंट है, 2.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन के power minus four percent earth crust का। और ये मेनली कहाँ कर होता है, सी वाटर में एंड सॉल्ट लेक में, ठीक है। और इसके सॉल्ट किस फॉर्म में होते हैं, एल्कली और एल्कलाइन में। एल्कली होता है फर्स्ट ग्रुप मेंबर, उसे एल्कली कहते हैं, और सेकंड ग्रुप को कहते हैं एल्कलाइन। तो एल्कलाइन में एम जी बी आर आ गया और फर्स्ट ग्रुप में आ गया K B R and N A B R, ठीक है। तो ये इस फॉर्म में मिलेगा। और लास्ट इसमें आता है आयोडीन। आयोडीन की परसेंटेज और भी कम हो गई, फोर इंटू टेन की power minus five percent in earth crust में, ठीक है। तो पहली चीज ये हो गई। दूसरा sea weeds zero point five percent by mass में आयोडीन होगा। एल्कली मेटल में ये है क्रूड चिले सॉल्ट पैट्री में, ठीक है। और इसके नेम याद कर लेना, कई बार पूछ लेता है इन नेम से। तो ये इसके कॉमन नेम होते हैं, ठीक है। और इसमें बहुत सारी इम्प्योरिटी होती है, इसीलिए इसके अलग-अलग नाम है। और सोडियम आयोडेट में, तो ये कंपाउंड को देख लेना आप थोड़ा सा। अब आते हैं मेन पोर्शन में इसके। सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इसका मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि कैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमने करना है। जैसे आपको दिया है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तो आपको पता है पहला नाइन होना चाहिए, उसके बाद आप अपने आप कर सकते हो। इसके बीच में होता है gap eight, eighteen, eighteen, thirty two, ठीक है, एस्टेटाइन का। तो इसके बीच में गैप हो गया eight, eighteen, eighteen, thirty two, यानी अगर ये नाइन है, nine plus eight, eight plus nine कितना, seventeen, seventeen plus eighteen, thirty five, thirty five plus eighteen, fifty three, और fifty three plus thirty two यानी एट्टी फाइव। तो सबसे पहले एटॉमिक नंबर का तरीका ये है, गैप देख लो इसके बीच में eight, eighteen, eighteen, thirty two बस। दूसरी चीज है, अगर मुझे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालना है इसका, तो क्या करेंगे, देखो इसके लिए आपके लिए आपको ट्रिक बताई थी कि क्या करना पड़ेगा हमको, नोबल गैस लिखना पड़ेगा, जैसे फिर, कल, बाहर, आई, ए टी। तो इसमें क्या है, सबसे पहले नोबल गैस लिख दो, हीलियम, नियॉन, हीना, नीना और करीना जैसी रानिया, ठीक है। अब हमने क्या करना है कि इसके लास्ट में क्या आएगा देखो, N S two N P five, सबके लास्ट में यही आएगा, N S two N P five, ठीक है, क्योंकि ये सेवनटीन ग्रुप का मेंबर है तो लास्ट में सेवन होंगे इलेक्ट्रॉन, तो एस में दो और पी में सिक्स। अब इसको यहाँ से स्टार्ट कर दो, ये सेकंड में आएगा two S two two P five, अब टू के बाद three S two three P five, फिर फोर एस टू फिर फोर पी फाइव, फिर five S two five P five, फिर six S two six P five. तो पहला आपको याद होना चाहिए कि इस ग्रुप के मेंबर के लास्ट में ये आ रहा है N S two N P five, और ये टू है, फिर वन ऐड करते चले जाओ। फिर उसके बाद दूसरी ट्रिक क्या है कि जहां पे टू और थ्री में कोई चेंज नहीं करना है, जो फोर आएगा उसके पहले थ्री डी टेन कर दो, फोर के पहले थ्री डी टेन, फिर जहां पे फाइव आ गया उससे पहले फोर डी टेन, और अगर सिक्स आएगा तो इससे पहले दो चीज होनी चाहिए, सिक्स से पहले फाइव तो फाइव डी टेन, और उससे पहले फोर एफ फोर्टीन। बस ये इसकी ट्रिक है। तो ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको आराम से लिखने आ जाएंगे, इसमें याद कुछ नहीं करना है। थ्री तक कोई डी नहीं होता है, फोर में थ्री डी होता है, फाइव में फोर डी होता है और सिक्स में फोर एफ और फाइव डी होता है। तो इससे आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया है, देखो अब यही चीज इसने लिखी है यहाँ पे, ये टू लिख दिया पहले, फिर थ्री लिख दिया, फिर ये फोर है उससे पहले थ्री डी, फिर फाइव लिखा है उसने, फिर उससे पहले फोर डी, फिर सिक्स लिखा है उसने, six S two six P five, उससे पहले फाइव डी और फोर एफ, ठीक है। तो ये शॉर्टकट मेथड है इसको याद करने का। जनरली क्या होता है, जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है फ्लोरीन माइनस वन करता है बस, क्योंकि एबनॉर्मल प्रॉपर्टी शो करेगा, छोटा एलिमेंट होता है, एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल। बाकी के देखो, बाकी के minus one, plus one, plus three, plus five और प्लस सेवन तक करते हैं, क्योंकि इसके लास्ट में सेवन इलेक्ट्रॉन है, तो इसका मैक्सिमम सेवन है, ध्यान रखना। तो सेवनटीन ग्रुप है तो मैक्सिमम सेवन है। अगर कई बार क्लोरीन है, अगर सेवन से ज्यादा आ गए तो आप समझ जाओगे कि इसमें पेरोक्साइड है, ठीक है। तो पेरोक्साइड को समझने का तरीका क्या है कि जो एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट है अगर उससे ज्यादा कोई शो कर रहा है तो उसमें पेरोक्साइड होगा, ठीक है। अब इसके आगे चले जाते हैं हम, इसके आगे नेक्स्ट है इसमें इसकी प्रॉपर्टीज। इसकी प्रॉपर्टी में कोई वेरिएशन नहीं है, जो आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है वही ट्रेंड फॉलो करना है, इसमें एक्सेप्शनल केस नहीं है। जैसे औरों में थे थोड़े बहुत एक्सेप्शनल केस, इसमें कोई एक्सेप्शनल केस नहीं है, ठीक। इसको ध्यान रखना आप कि जो क्या है ये सेवनटीन फैमिली है, इसमें कोई भी एक्सेप्शनल नहीं है ज्यादा, ठीक है। एक्सेप्शनल को याद रखोगे और बाकी नॉर्मल ट्रेंड हम इसको फॉलो करेंगे। जैसे मैंने कहा आपको पहला साइज, तो आपको पता है कि जब भी साइज की बात होगी तो left to right size decrease होता है और top to bottom size increase होता है। और लेफ्ट टू राइट में नोबल गैस को छोड़ देता हूँ, नोबल गैस सबसे बड़ा होता है अपने पीरियड का, ठीक है। अगर मैंने आपको कह दिया इसमें तो नोबल गैस सबसे बड़ा, जैसे ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नियॉन आ गया, तो left to right size decrease होता है, तो ऑक्सीजन बड़ा होगा लेकिन नियॉन सबसे बड़ा होगा। तो अपने पीरियड में नोबल गैस सबसे बड़ा होता है, ध्यान रखना इस बात का। तो नियॉन सबसे पहले आ जाएगा, फिर ऑक्सीजन, फिर फ्लोरीन, ठीक है। ऑक्सीजन जो नोबल गैस है वो रूल को फॉलो नहीं करता। तो जनरली बाकी क्या होगा, और टॉप टू बॉटम जाओगे तो साइज बढ़ेगा, इसमें भी वही है, इसमें कोई एक्सेप्शनल केस नहीं है। अगर आप टॉप टू बॉटम चले गए, जैसे F C L B R I, ठीक है, यहाँ लिखता हूँ F C L B R I A T, तो top to bottom size increase होता है, तो इसका भी इंक्रीज होगा, इसमें कोई भी एक्सेप्शनल केस नहीं है। रीजन सेम है, नंबर ऑफ शेल बढ़ रहे हैं, ठीक है। रीजन क्या है इसका? रीजन है कि हर एक स्टेप में क्या हो रहा है, नंबर ऑफ शेल इंक्रीज हो रहे हैं ग्रेजुअली या बाय वन यूनिट, एक एक सेल बढ़ते जा रहे हैं। जैसे अभी हमने दिखाया टू, फिर थ्री, फिर फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, तो नंबर ऑफ सेल बढ़ेंगे तो साइज भी बढ़ेगा। और वही केस किसका है, आयनिक रेडियस है। अगर ये आयनिक रेडियस हो गया, अगर माइनस भी दिखा रहे हो आप, तो भी वही ट्रेंड चलेगा, इसमें कोई वो नहीं है, एक्सेप्शनल कुछ नहीं है। टॉप टू बॉटम ये भी क्या होगा, इंक्रीज होगा, रीजन सेम है। तो आयनिक साइज हो या एटॉमिक साइज हो, दोनों में size top to bottom increase होगा। ऐसी देखो आयोनाइजेशन एंथैल्पी, आयोनाइजेशन एंथैल्पी में आपको पता है कि लेफ्ट टू राइट इंक्रीज करता है और टॉप टू बॉटम डिक्रीज करता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी वही कॉन्सेप्ट फॉलो होगा कि जब आप टॉप टू बॉटम जाओगे तो क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो टॉप टू बॉटम में डिक्रीज होगा, यानी सीएल का सब, सॉरी फ्लोरीन का सबसे ज्यादा। तो ये देखो फ्लोरीन है वन सिक्स एट जीरो सबसे ज्यादा, फिर वन टू फाइव सिक्स, फिर वन वन फोर टू और वन जीरो जीरो एट, ठीक है। तो फ्लोरीन का सबसे ज्यादा है। क्यों है ज्यादा? क्योंकि छोटा साइज होगा। रीजन क्या है इसका, साइज सबसे छोटा है तो क्या होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इसका हाईएस्ट हो जाता है, बहुत ज्यादा हो जाता है। तो इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए आपको बहुत ज्यादा लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ती है, लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी, ठीक है। लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी आप क्या करोगे, इसको दोगे, तो इसकी वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जल्दी निकल जाएगा, ठीक है। तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी में क्या होगा, इलेक्ट्रॉन रिलीज हो जाएगा बहुत जल्दी sorry large amount of energy देनी पड़ेगी फ्लोरीन के केस में। और आयोडीन का साइज़ सबसे बड़ा होता है तो इससे सबसे कम एनर्जी देनी पड़ेगी। तो सेम ट्रेंड है इसमें। और मेन क्या है? इफ़ेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज या फोर्स ऑफ़ अट्रैक्शन फ्लोरीन का सबसे ज़्यादा होगा और आयोडीन का सबसे कम होगा, क्योंकि आयोडीन का साइज़ बड़ा है। इसके बाद देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का भी हमने वही ट्रेंड देखा कि जब आप लेफ़्ट टू राइट जाते हो तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज होती है और टॉप टू बॉटम डिक्रीज होती है। तो इसका भी वही केस है same F C L B R I और ए टी तो जब आप टॉप टू बॉटम जाओगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होगी, ठीक है? तो इसमें भी वही है। फ्लोरीन का फोर होता है, क्लोरीन का थ्री पॉइंट टू, ब्रोमीन का थ्री, आयोडीन का टू पॉइंट सेवन और एस्टेटाइन रेडियो एक्टिव है, इसका होता है टू पॉइंट टू। तो जैसे आप टॉप टू बॉटम जाओगे, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होगी। रीजन इसका भी सेम है, साइज़ छोटा होगा और क्या होगा, इसमें इफ़ेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है? इफ़ेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बड़ा हो गया तो उससे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन को निकालना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है? इलेक्ट्रॉन किस केस, सॉरी, जो फ्लोरीन होगा ये बहुत जल्दी इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर लेगा, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब क्या होता है, शेयर पेयर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की tendency, tendency to attract share pair of electron. तो शेयर पेयर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी ज़्यादा किसकी हो जाएगी, फ्लोरीन की। क्यों हो जाएगी, छोटा साइज़ होता है और इसका इफ़ेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज सबसे ज़्यादा होता है, हाईएस्ट होता है, इसीलिए ये इलेक्ट्रॉन को जल्दी गेन कर देगा। तो इसका भी ट्रेंड सेम है, F C L B R I, कोई एक्सेप्शनल नहीं है। एक एक्सेप्शनल है बस इसमें, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी में एक्सेप्शनल है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का मतलब होता है energy release when an electron is added, ये एक्सेप्टेड, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने में जितनी अमाउंट ऑफ़ एनर्जी रिलीज़ होती है उसे कहते हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। इलेक्ट्रॉन को गेन करने में जितनी हीट निकल रही है, एंथैल्पी मीन्स हीट, तो इलेक्ट्रॉन गेन मतलब इलेक्ट्रॉन को गेन करने में, एक्सेप्ट करने में, ऐड करने में जितनी हीट रिलीज़ हो रही है, तब ये माइनस साइन आ रहा है। माइनस का मतलब हीट रिलीज़ होना और प्लस का मतलब हीट रिक्वायर्ड होना। तो सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी होगी, क्लोरीन की होगी, होना चाहिए था फ्लोरीन को। ये मैंने आपको एक्सेप्शनल में भी बताया था, क्योंकि फ्लोरीन होता है, छोटा साइज़ होगा तो इलेक्ट्रॉन बिल्कुल क्या होते हैं, पास पास होते हैं। इलेक्ट्रॉन बिल्कुल यहाँ पास पास हो गए, तो सेवन इलेक्ट्रॉन है, सेवन के सेवन इलेक्ट्रॉन बिल्कुल पास पास हो जाएँगे, क्योंकि फ्लोरीन होता है नाइन यानी टू सेवन, तो सेवन इलेक्ट्रॉन इसके आसपास हो गए। अब जो इलेक्ट्रॉन बाहर से आएगा, तो उसमें एंटर नहीं कर सकता, क्योंकि इस केस में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन मैक्सिमम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन बिल्कुल पास पास है, ठीक है, स्मॉल साइज की वजह से, तो ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट नहीं कर सकता। हालाँकि जो फ्लोरीन होता है इसका न्यूक्लियस बहुत पावरफुल होता है, न्यूक्लियस पावरफुल है, लेकिन फिर भी ये एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा, ठीक है, ये एक्सेप्ट नहीं कर पाता है क्योंकि बाहर से इलेक्ट्रॉन ने इसे कवर अप कर दिया, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन मैक्सिमम हो जाएगा, तो ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट नहीं कर पाता। इससे अच्छा कौन कर लेता है? क्लोरीन, क्योंकि क्लोरीन का साइज बड़ा हो जाता है, वन टू थ्री, अब तीसरे सेल में इलेक्ट्रॉन हो गए, तो ये तीसरे सेल में इलेक्ट्रॉन होंगे तो क्या होगा, साइज बड़ा हो जाता है, इलेक्ट्रॉन दूर दूर चले जाएँगे, दूर दूर चले जाएँगे तो क्या होगा, रिपल्सन कम होगा, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का रिपल्सन कम हो जाता है, तो न्यूक्लियस की पावर तो है ही, इसको जल्दी से अट्रैक्ट कर लेता है, ठीक है। तो इसीलिए क्लोरीन की वैल्यू यहाँ पे ज़्यादा होती है। तो इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा, क्लोरीन के बाद फ्लोरीन, उसके बाद फिर ब्रोमीन, फिर आयोडीन। बस एक ही जगह एक्सेप्शनल है, यहाँ पे बदल जाते हैं, क्लोरीन की वैल्यू ज़्यादा हो जाती है फ्लोरीन से, ठीक है। तो ये याद रखना आपने। इसमें कोई डाउट किसी को? ये ऑर्डर ही पूछ लेगा आपको, ऑर्डर में किसका ज़्यादा है किसका कम है, ये ऑर्डर ज़्यादा पूछ लेता है आपसे। ओके, अब देखो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट में भी कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इसमें, सब एक ही जैसा ट्रेंड है। जैसे मैंने आपको बताया मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट में होता क्या है, ये साइज पे ज़्यादा डिपेंड करता है। साइज पे, साइज पे क्यों डिपेंड करता है? क्योंकि इसमें जो फोर्स लगता है वो लगता है weak van der Waals force, weak van der Waals force लगता है। और ये किस पे ज़्यादातर डिपेंड करता है, साइज पे। अगर कोई और फोर्स ना लग रहा हो, ठीक है, वैन डर वाल फोर्स वहां पे लगेगा जहां पे और कोई फोर्स ना लग रहा हो, जैसे आयनिक बॉन्ड ना हो या कोवेलेंट बॉन्ड ना हो, ठीक है, तो वहां पे कौन सा लगेगा, वहां पे लगेगा वैन डर वाल फोर्स। अब जैसे एक फ्लोरीन ये है और दूसरा फ्लोरीन ये है, अब अंदर का काउंट मत करना आप, आप लोग सोचते हो कि फ्लोरीन और फ्लोरीन की बात हो रही है, इसमें तो कोवेलेंट बॉन्ड है, लेकिन हम इसकी बात ही नहीं कर रहे हैं। जब आप मेल्टिंग पॉइंट की बात करते हो तो एक फ्लोरीन और दूसरे फ्लोरीन के बीच में देखते हैं हम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है, क्योंकि ये यहाँ से टूटेगा, फ्लोरीन फ्लोरीन ऐसे नहीं टूटेगा ये, ठीक है, ये कैसे टूटता है, दो फ्लोरीन मॉलिक्यूल के बीच से टूटता है, तो इसके बीच में कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होता है, और जहां पे नहीं होता है वहां पे हम एज्यूम करते हैं weak van der Waals force of attraction जो मॉलिक्यूल के बीच में लगता है।
और वो जनरली साइज पे डिपेंड करता है। तो जितना बड़ा साइज उतना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा। जैसे एग्जांपल के लिए ये है, छोटा साइज है ये ओवरलैप करेंगे, ये थोड़ा बड़ा साइज है ये ओवरलैप करेंगे, ये और बड़ा साइज है ओवरलैप करेंगे, और एक और बड़ा साइज है। तो जितना बड़ा साइज होगा क्या होगा, ज़्यादा सरफेस एरिया होगा। तो ये जब आपस में ओवरलैपिंग करेंगे तो ये स्ट्रांग हो जाएगा, इसको तोड़ना मुश्किल हो जाएगा। ये छोटा साइज है तो इसको तोड़ना थोड़ा आसान है इसके कंपैरिजन में। तो जहाँ पे भी वैन डर वाल फोर्स लगेगा वहाँ पे जिसका साइज ज़्यादा होगा उसका मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा, एक्सेप्ट अगर कोई फोर्स और काम ना कर रहा हो। तो यहाँ पे कोई काम नहीं करता है क्योंकि फ्लोरीन है और ये भी फ्लोरीन है, तो इसमें कोई चार्ज डेवलप नहीं है, इसमें भी कोई चार्ज डेवलप नहीं है, तो इसमें वैन डर वाल फोर्स लगेगा। तो इसका दोनों का आंसर सेम है यहाँ पे, I to B R two, ठीक है, I to B R two और सी एल टू और एफ टू। इसमें यही होगा, टॉप टू बॉटम इंक्रीज हो जाएगा क्योंकि साइज बढ़ता जा रहा है, ठीक है, तो टॉप टू बॉटम इंक्रीज होता चला जाएगा मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट में। ऐसी सेम केस है डेंसिटी का। डेंसिटी तो किसी भी केस में टॉप टू बॉटम इंक्रीज होती है। डेंसिटी किसी भी केस में क्या होगा, जब आप टॉप टू बॉटम जाओगे, टॉप टू बॉटम में क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है। आयोडीन का सबसे ज़्यादा, फिर बी are to का, फिर सी एल टू का और लास्ट में एफ टू का। तो जैसे जैसे आप टॉप टू बॉटम जाओगे डेंसिटी इंक्रीज होगी। ये तो सबके केस में शुरू से लेके लास्ट तक आप कहीं भी यूज करोगे। अब देखो डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस जब हम टॉप टू बॉटम जाएँगे तो डिस्टेंस बढ़ेगा ही, टॉप टू बॉटम जाएँगे तो डिस्टेंस बढ़ेगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, जो फ्लोरीन होता है उसका डिस्टेंस सबसे कम होगा, फिर सी एल टू का, फिर बी are to का और आयोडीन का सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि आयोडीन कैसा है, लार्ज साइज वाला, आयोडीन का लार्ज साइज है, तो लार्ज साइज होगा तो डिस्टेंस ज़्यादा होगा। फ्लोरीन का स्मॉल साइज होता है तो डिस्टेंस कम होता है, ठीक है, स्मॉल साइज से डिस्टेंस कम होगा, आयोडीन में बड़ा साइज होता है तो डिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगा। क्लियर है? इसी, इसमें कोई डाउट किसी को? ओके, तो ये देखो एक जैसी ट्रेंड चलने, थोड़ा कहीं पे एक्सेप्शनल है उसको ध्यान रखना। इन जनरल ट्रेंड्स में देखो जो चीजें फिक्स है वो चीजें फिक्स चलती है, लेकिन कहीं पे अगर कोई एक्सेप्शनल है तो उसे याद कर लो, लेकिन ज्यादातर एक्सेप्शनल ही पूछ लेते हैं वो, क्योंकि, आ, उन्हें पता है कि जिसने पढ़ा होगा वही कर सकता है उसे बस।
अब इसमें देखो नेक्स्ट आ जाते हैं। इसमें यह है देखो, अगर आप आ, इसे ब्रेक डाउन करोगे, एक पॉइंट ही रह गया लास्ट वाला, जैसे आपने फ्लोरीन फ्लोरीन को तोड़ोगे आप, अब आप यहाँ से तोड़ोगे, देखो ये है जब आप तोड़ के एक फ्लोरीन अलग करोगे, ठीक है। ऐसी क्लोरीन है, जब आप क्लोरीन को ब्रेक डाउन करोगे और एक क्लोरीन अलग हो जाएगा, तो अब इसमें किसमें सबसे ज्यादा हीट लगेगी, ठीक है। तो इसमें जो हीट लगेगी वो सबसे ज्यादा किसकी होगी, क्लोरीन की, फिर ब्रोमीन की, फिर फ्लोरीन की और फिर आयोडीन की। ये देखो ये एक्सेप्शनल आ गया आपके पास। जो एंथैल्पी ऑफ डिसोसिएशन है, एंथैल्पी मतलब जिसको तोड़ने के लिए, एंथैल्पी ऑफ डिसोसिएशन, अगर आप तोड़ रहे हो तो अब आपको लग रहा है कि फ्लोरीन को ज्यादा हीट देना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे उल्टा हो गया। देखो फ्लोरीन जल्दी टूट जा रहा है, सबसे ज्यादा क्लोरीन है, फिर ब्रोमीन है, और जो फ्लोरीन है वो तीसरे नंबर पे चला गया, जबकि फ्लोरीन को क्या होना चाहिए था, पहले नंबर पे चले जाना चाहिए था, लेकिन ये थर्ड नंबर पे चले जा रहा है, ठीक है। तो ऐसा क्यों, कोई बता सकता है ऐसा क्यों हुआ कि जो फ्लोरीन है वो पहले नंबर पे होना चाहिए था, क्योंकि छोटा साइज है तो स्ट्रॉन्ग फोर्स होगा, स्ट्रॉन्ग फोर्स होगा तो उसको तोड़ना मुश्किल हो जाता, लेकिन वो तीसरे नंबर पे चला गया। बाकी तो सेम ट्रेंड है, C L two B R two I, बड़ा साइज है आई का तो उसको वो क्या होगा, जल्दी टूट जाएगा, और जिसका छोटा साइज होगा तो फोर्स अट्रैक्शन ज्यादा होगा, और फोर्स अट्रैक्शन ज्यादा होगा तो उसको तोड़ना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो ये फ्लोरीन है ये लास्ट में क्यों चला गया, थर्ड नंबर पे क्यों चला गया? सी एल टू पहले आ गया, बी are to बाद में आया, फिर फ्लोरीन आ गया, जबकि फ्लोरीन को नंबर वन पे आना चाहिए था। दिमाग लगाओ जरा। ओके ठीक है, हाँ लगभग हेमंत का। और इसके अलावा कोई आंसर कुछ जो आपको लग रहा है कि क्या हो सकता है रीजन? छोटा साइज है, देखो छोटा साइज आपको मैंने हर बार बताया था कि छोटा साइज होगा तो फोर्स अट्रैक्शन इसका ज्यादा होगा, और ये टाइटली बाउंड होना चाहिए था, तो इसको तोड़ने के लिए ज्यादा एनर्जी चाहिए थी, ठीक है। जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है वो फ्लोरीन की ज्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ उल्टा हो गया, क्लोरीन की ज्यादा हो गई, ठीक है। और ये ये क्वेश्चन आएँगे देखो तो इसका ट्रेंड नहीं है, जिसने याद नहीं किया होगा वो नहीं कर सकता इसे, ठीक है। तो ये चीजें याद करनी है जो थोड़ी सी डिफरेंट है। अब इसका लॉजिक मैं आपको बता देता हूँ।
हाँ दोनों ने सही बताया, श्वेता एंड ओ सॉरी क्या नाम है, श्रुति एंड हेमंत। अब देखो इसका लॉजिक मैं बता देता हूँ आपको। होता क्या है कि कोई चीज फायदे वाली होती है, कई बार वही नुकसान कर देती है। होता क्या है कि फ्लोरीन का छोटा साइज होता है और फ्लोरीन के बाहर कितने हो गए, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं। अब छोटा साइज है तो छोटे साइज की वजह से क्या होता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन होता है, ठीक है, लड़ाई झगड़ा करने लगेंगे दोनों के दोनों। छोटा साइज है, देखो फ्लोरीन अपने ग्रुप का सबसे छोटा मेंबर होता है और सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन इसी के पास है, इलेक्ट्रॉन भी सबसे ज्यादा इसी के पास है और सबसे छोटा है। तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन बिल्कुल पास पास आ जाएँगे। अब ये इलेक्ट्रॉन आपस में लड़ने झगड़ने लगते हैं, ये भी एक दूसरे को रिपेल करते रहेंगे कि भागो यहाँ से, ये भी भगाएगा एक दूसरे को। तो अब क्या होता है, ये जल्दी टूट जाएगा, ठीक है। होता क्या है, इस इलेक्ट्रॉन रिपल्सन की वजह से वो जल्दी टूट जाता है। वो तो खुद ही चाह रहा था कि टूट जाए, आपने थोड़ी हीट दी वो टूट जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए फ्लोरीन क्या होता है, थर्ड नंबर पे आ जाता है। आना चाहिए था फ्लोरीन को पहले फर्स्ट पे, लेकिन मेन रीजन क्या है, एक तो अपने ग्रुप का बेचारा सबसे छोटा आदमी है और दूसरी चीज इसके पास सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन भी है। इलेक्ट्रॉन सबसे ज्यादा इसके पास, सेवन इलेक्ट्रॉन इसके लास्ट में होते हैं और सबसे छोटा साइज है, तो इलेक्ट्रॉन, और आपको पता है कि जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो आपस में क्या करेंगे, रिपल्स करेंगे, रिपल्सन हो जाएगा और रिपल्सन की वजह से ये बॉन्ड जल्दी ब्रेक डाउन हो जाता है, कम हीट देने के बाद भी ये ब्रेक डाउन हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया आपको? अब ये बताओ मुझे, रिप्लाई करके बताना यस या नो। और इसका ट्रेंड याद रखना है, एंथैल्पी या बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, इसका जो है वो क्लोरीन का ज्यादा होगा, फिर ब्रोमीन का होता है, फिर फ्लोरीन पहुँच जाएगा, ठीक है। तो इसको आपको याद ही करना पड़ेगा। तो जो डिफरेंट है उसको याद कर लिया करो, और जो नॉर्मल है वो तो आपको पता ही है कि ये जो आप रूल से चल रहे हो वही रूल फॉलो करेगा, ताकि अगर कोई भी क्वेश्चन आता है इस टाइप का तो आप उसे आराम से सॉल्व कर लो। तो ये भी आपका फिनिश होता है। और ये प्रॉपर्टीज को यहाँ पे डिटेल में बताया गया कि ऐसा क्यों हो रहा है, जो मैंने अभी आपको बता ही दिया। और ये उन्होंने विद रीजन बताया हुआ कि एटॉमिक और आयनिक साइज क्यों होगा, क्योंकि नंबर ऑफ सेल इंक्रीज होते हैं, ठीक है। नंबर ऑफ सेल क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा। आयोनाइजेशन एनर्जी का मतलब होता है कि the energy required to remove the outermost electron from its isolated gaseous atom, ठीक है। तो क्या होगा कि जो छोटा साइज होगा उससे इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है, क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा। आयोडीन का साइज बड़ा होता है, साइज बड़ा होगा तो इलेक्ट्रॉन निकालना आसान हो जाएगा। तो आयोडीन की वैल्यू सबसे कम और फ्लोरीन की वैल्यू सबसे ज्यादा, ऐसी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला है।
सॉरी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, इसमें एक्सेप्शनल केस है कि क्लोरीन का ज़्यादा होता, सॉरी हाँ क्लोरीन का ज़्यादा होता है फ्लोरीन से, ठीक है। और ऐसी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फिक्स ट्रेंड है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, इसीलिए क्या होता है, ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है, एलिमेंट है। और इसके बाद फिर फिजिकल प्रॉपर्टीज में आते हैं हम लोग, तो फिजिकल में एटोमिसिटी, एटोमिसिटी मतलब नंबर ऑफ एटम कितने प्रेजेंट है, तो आपको पता है सारे के सारे डाई एटॉमिक होते हैं, तो इसे हम डाई फ्लोराइड भी कह सकते हैं, दो के लिए डाई फ्लोराइड, ठीक है। क्लोरीन के लिए डाई क्लोराइड भी कह सकते हैं, क्योंकि डाई एटॉमिक फॉर्म में होता है हर हमेशा, गैस फॉर्म में होता है, ये सिंगल फॉर्म में नहीं हो पाते, क्योंकि इसको सिंगल फॉर्म में रहने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए होती है और नॉर्मल कंडीशन में वो एनर्जी मिलती नहीं है। ध्यान रखना, कोई भी गैस के लिए आंसर है। अगर आपको कोई पूछ लेगा कि जैसे मेटल है, मेटल तो एन ही रह जाता है, ठीक है, एम जी रह सकता है, लेकिन जो ऑक्सीजन है ये ओ फॉर्म में क्यों नहीं रहती है, या नाइट्रोजन है ये एन के फॉर्म में क्यों नहीं रहती है, हाइड्रोजन है एच के फॉर्म में क्यों नहीं रहती है, या क्लोरीन है सी एल के फॉर्म में क्यों नहीं होती। सबका आंसर सेम है, क्वेश्चन अलग अलग है, आंसर सेम है सबका, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है कि जब कोई भी एटॉमिक फॉर्म में रहेगी गैस, ध्यान रखना, तो एटॉमिक फॉर्म में क्या होता है, इसको एग्जिस्ट करने के लिए हाई टेम्परेचर या हाई एनर्जी की जरूरत होती है, ठीक है। हाई एनर्जी इज रिक्वायर्ड, क्योंकि जब आप ऑक्सीजन को तोड़ोगे तब मिलेगा ये। जैसे अभी मैंने आपको बताया इतनी हीट चाहिए इसको तब जाके टूट रहा है, तो नॉर्मल नहीं टूटता ये, नॉर्मल में ये ज्यादा स्टेबल है क्योंकि इसका ऑक्टेट कंप्लीट होता है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट है नाइट्रोजन का, ठीक है। तो नॉर्मल कंडीशन में ये नाइट्रोजन के ही फॉर्म में रहेगी, एन के फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करती कभी भी। और ये कब करेगी, जब बहुत हाई टेम्परेचर आप दोगे, और नॉर्मल में वो पॉसिबल नहीं होता। इसीलिए जितनी भी गैस होती है वो डाई एटॉमिक फॉर्म में ही एग्जिस्ट करती है हर हमेशा। तो अगर आप कोई भी गैस को सिंगल फॉर्म में लिख दोगे तो पहले ही गलत हो जाएगा, ठीक है। अगर कोई आयोडीन का है तो आप समझ जाओगे आई टू, फ्लोरीन का है तो एफ टू, ऑक्सीजन का है तो ओ टू, नाइट्रोजन का है तो एन टू। एन लिखोगे तो गलत हो जाएगा गैस के फॉर्म में। और मेटल सब क्या होते हैं, सिंगल फॉर्म में होते हैं, ठीक है, वो डाई एटॉमिक में नहीं होते। अब इसके बाद मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट का तो हमने बता दिया था, सिंपल से रूल है, टॉप टू बॉटम इंक्रीज करेगा। Non metallic character top to bottom increase करता है या डिक्रीज करता है, तो non metallic character top to bottom क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, टॉप टू बॉटम डिक्रीज करता है। Non metallic character top to bottom decrease होगा, ठीक है, ये याद कर लेना, non metallic character top to bottom decrease होगा और लेफ्ट टू राइट इंक्रीज होगा, टॉप टू बॉटम डिक्रीज और लेफ्ट टू राइट इंक्रीज।
और मेटेलिक करेक्टर ठीक इसका अपोजिट होगा, ठीक है। तो यहाँ तक का ये कंप्लीट हुआ है। ये है जो मैं कह रहा था आपको डिसोसिएशन एनर्जी का एक क्वेश्चन, ये आता है कॉम्पिटेटिव में पूछा हुआ ये भी, क्योंकि इसका फिक्स ट्रेंड नहीं होता है। तो इसमें यही कह रहा है वो कि जो एफ एफ की जो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी होती है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो उसका मेन रीजन क्या है इसमें, ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन है। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन सबसे ज्यादा किसमें होगा, फ्लोरीन में होगा। ये लिखा है देखो, electron electron repulsion between lone pair of electron are very light, इसमें फ्लोरीन में, क्योंकि स्मॉल साइज होता है, इसीलिए इसका जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है वो तीसरे नंबर पे चली जाती है और जाना चाहिए था इसे फर्स्ट नंबर पे। कलर है, कौन कौन से कलर शो करते हैं, तो आयोडीन का डीप वायलेट कलर होता है, ब्रोमीन होता है रेडिश ब्राउन कलर, और क्लोरीन होता है ग्रीनिश येलो कलर, और फ्लोरीन होता है पेल येलो कलर, ठीक है। तो ये कलर से भी आप पहचान सकते हो, जैसे कोई गैस निकलती है तो कलर से उसका पहचान सकते हो, अच्छा ये वाली गैस हो सकती है, ठीक है। तो पेल येलो कलर फ्लोरीन का, क्लोरीन का है ग्रीनिश येलो, ब्रोमीन है रेडिश ब्राउन। ये पूरे पीरियोडिक टेबल में एकमात्र ऐसा लिक्विड, एक एकमात्र ऐसा एलिमेंट है जो लिक्विड फॉर्म में होता है, ठीक है, वो है ब्रोमीन। ब्रोमीन लिक्विड फॉर्म में होता है रेडिश ब्राउन कलर का, ठीक है, और ये आयोडीन सॉलिड फॉर्म में होता है। बाकी पहले के दो जो होते हैं ये गैस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, तो ये इसकी फिजिकल स्टेट भी है। तो पूरे पीरियोडिक टेबल में एक ही लिक्विड होता है ब्रोमीन। अब आते हैं इसके आगे, सॉल्युबिलिटी। तो सॉल्युबिलिटी का एक ही फंडा होता है जनरली कि, अ, जो भी ये, अ, कोवेलेंट कंपाउंड बनाएँगे उस वो क्या होते हैं, वाटर में लेस सॉल्युबल होते हैं, लेकिन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट होता है जो उसमें, जैसे क्लोरोफॉर्म, ये carbon tetrachloride, carbon disulphide यानी C S two, carbon tetrachloride मतलब सी सी एल फोर, और क्लोरोफॉर्म का मतलब होता है C H C L three. C S C L three chloroform होता है जो बेहोश करने के काम आता है, और सी सी एल फोर होता है carbon tetrachloride, C S two होता है कार्बन डाइसल्फाइड, या हाइड्रोकार्बन आपने यूज किया जैसे बेंजीन हो गया, बेंजीन होता है सी सिक्स एच सिक्स, और हेक्सेन होता है सी सिक्स एच फोर्टीन। तो ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है सारे। तो इस ऑर्गेनिक कंपाउंड में क्या होगा, ज्यादा सॉल्युबल होंगे क्योंकि इनका करेक्टर ऑर्गेनिक से मैच करेगा। रिज्वाइन करना है सेम आईडी पे क्योंकि टाइम खत्म हो गया।